बलिया और विश्णोर से शुरू हुई गंगा यात्रा का सवापन हो गया है। मुक्यमंत्री योगी आदितनात कानपूर पहुँचे अटल घाट पर उन्होंने गंगा आरती की। इसके बाद उन्होंने निशाद पार्क में आयोजे तिज्वन सभा को सम्भोधित किया। देखिए रिपॉर्ट। सांस्कृतिक विरासत की साक्षी गंगा की धारा को फिर से आविरल और निर्मल बनाने के लिए सूबे के मुख्या योगी ने बेटे की तरहा मा गंगा की सेवा की उनका सत्कार किया। सीम योगी ने न सिर्फ गंगा के खाटों को चमकाने पर विचार किया बलकि गंगा की अविरलता में आ रही बाधाओं से निपटने के लिए सार्थक कदम भी उठाए। गंगा की निर्मलता और गंगा को धर्म के साथ, गंगा को अर्थ के साथ गंगा को भार्ती एता के साथ जोडने की संकल्प की साक्सि भी बन रहा है। बिश्णोर और बल्या से गंगा यात्रा की शिरुवात कर सीम ने पर से मा गंगा की सेवा का बीड़ा उठाया है नमामी गंगे के तहट सीम योगी ने गंगा सपाई के प्रती जागरुकता लाने के लिए 27 जनवरी को बिश्णोर से गंगा यात्रा की शिरुवात की पाच दिन तक चली यात्रा 31 जन्वरी को कानपुर में जाकर समाप्थ हुई गंगा यात्र के जरिये प्रदेश सरकार, पर्यवरन और गंगा सपाई अभ्यान के प्रति लोगों को जाकरु करने के अलावा गंगा किनारे बसे गाउं का विकास चाहती है पाच दिवस्ते गंगा यात्रा करीब 27 जिलों से होकर गुजरी, इसमें 1026 ग्राम पंचाय पे शामिल रही बल्य और विश्णूर से चली गंगा यात्रा के रत्म करीब 1238 किलोमेटर का सफर तै किया कि मां गंगा के बारे में कहा जाता था कि गंग्णमामी गंगे परियोजना का सबसे क्रिटिकल प्लाइंट है वह है कानपूर कानपूर के आगे गंगा में जलिये जीव भी नहीं थी बदबू थी और उसका खामियाजा हमें प्रियाग राज में भुकतना पड़ता था अभी यहां पर उप्मुख्यमंत्री सी केसो जी कह रहे थी कि विगत वर्ष जब प्रियाग राज में कुंब हुआ था तो कुंब के आगे जमें 24 करोड 56 लाग सरवालों ने गंगा जी में डुपकी लगाई थी जोंकि गंगा निर्मल थी यात्र को सफल बनाने के लिए योगी सरकार को केंद्र का भी साथ मिला इस एतिहासिक यात्रा में केंद्र सरकार के 10 मंत्री शामिल हुए इसके अलावा राजिस सरकार के सभी मंत्रे, विधायत और बीजेपी के लोगसभा सांसदों ने यात्रम में अपना योगदान दिया जिस जिस इलाके से यात्रा गुजर रही है, वहाँ पर गंगा पूजन और पुश्प वर्शा की गई यात्रा के स्वागत में जगा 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 जन सभाए हुई गंगा तलावों का निर्माण किया गया किसानों को गौ आधारित खेती की ट्रेनिंग दी गई साथी खेल मैदानों की स्थापना भी की गई गंगा की तलहटी परवसे गाहों के विकास के लिए भी यात्रा बेहत एहम मानी जा रही है